नमस्कार, आप सुन रहे हैं kahani gold. आइए सुनते हैं malti joshi जी की लिखी कहानी हसीं सितम। एग्जिट की ओर जाते हुए मैंने पूछा, कोई लेने तो आया होगा ना? Amrita, what is the problem? ये बोले। ये प्रश्न तुम पांचवीं बार पूछ चुकी हो, इतनी परेशान क्यों हो? अगर कोई लेने नहीं भी आया तो क्या हुआ? हमारे पास पता है, हम ठिकाने पर पहुंच सकते हैं। मुझ पर इतना भरोसा तो कर सकती हो ना? सॉरी, मैंने कहा और सिर झुकाकर चुपचाप चलने लगी। क्या करूं, आदत से मजबूर हूँ। नई जगह होती है तो मैं बुरी तरह से नर्वस हो जाती हूँ। खुद भी परेशान होती हूँ और साथ वाले को भी परेशान करती हूँ। बाहर आकर ये बोले, हम लोग एक तरफ खड़े होकर थोड़ी देर प्रतीक्षा कर लेते हैं। हम अपनी अपनी ट्रॉलियां लेकर एक ओर खड़े हो गए। इधर उधर देख ही रहे थे कि इन्होंने कहा, वो सामने बैनर देखो। मैंने कहा, मैंने देखा एक बैनर झलक रहा था, भार्गव और शुक्ला परिवार आपका स्वागत करता है। अब तो तसल्ली हो गई ना, इन्होंने कहा। तब तक एक व्यक्ति पास आकर खड़ा हो गया था। Mister Sanjeev Shukla sir from USA? उसने पूछा। मैं सामान देखकर ही समझ गया था। आपका स्वागत है सर, आइए। आप? मैं शर्मा सी साहब की ओर से आपको लेने आया हूँ। लाइए मैडम, ट्रॉली मुझे दे दीजिए, उसने मेरी ट्रॉली पकड़ते हुए कहा। चलिए। हम लोग उसके साथ चल पड़े। उसने क्षमा याचना के स्वर में कहा, सामान के हिसाब से ज़रा बड़ी गाड़ी लाया था सर, तो थोड़ा दूर खड़ी करनी पड़ी है। नो प्रॉब्लम, इन्होंने आश्वस्त किया। गाड़ी के पास पहुंचते ही ड्राइवर लपक कर आगे आया। उसने अदब के साथ नमस्ते की और इनकी ट्रॉली थाम ली। गाड़ी की पिछली सीट पर सामान जमा दिया गया। बीच वाली सीट पर हमें ससम्मान बिठाया गया। सामने ड्राइवर के साथ शर्मा जी बैठ गए। गाड़ी के चलते ही मैंने सीट पर सिर टिकाकर आंखें मूंद ली। अब जब सफ़र समाप्ति पर था तो थकान मुझ पर तारी हो रही थी। ये दिल्ली में दो तीन घंटे रुके थे, पर सफ़र अभी बाकी था, इसलिए रिलैक्स नहीं हो पाई थी। निश्चिंत होकर मैंने आंखें मूंद ली। मंजिल कब आ गई हमें पता ही नहीं चला। आम्रपाली उतरकर इन्होंने बोर्ड पढ़ा। भाई साहब ने तो कुछ और ही नाम बताया था। वो मैरिज गार्डन का नाम बताया होगा। मयूर पंख ये होटल है, वर पक्ष को यहीं ठहराया गया है। आप लोग फ्रेश हो लीजिए। फिर घंटे भर में हम लोग चले चलते हैं। फिर घंटे भर में हम लोग चले चलते हैं। लिफ्ट में चढ़कर हम पांचवीं मंजिल पर पहुंचे।
शर्मा जी ने हमें एक आलीशान कमरे में प्रवेश करवाया और कहा, मैं घंटे भर में हाजिर होता हूँ सर, तब तक आप लोग तैयार हो लीजिए। शाम सात बजे जयमाल का कार्यक्रम है, हम लोग ठीक उसी समय पहुँच जाएंगे। और किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है? हाँ, नाम क्या बताया आपने? शर्मा, प्रमोद शर्मा। इतनी देर से जो चेहरा पहचाना पहचाना सा लग रहा था, नाम के साथ एकदम जुड़ गया। तभी इन्होंने पूछा, अमृता चाय पियोगी? अब उन नज़रों में भी एक पहचान सी कौन थी, पर मैंने उसे तुरंत खारिज करते हुए कहा, चाय पीऊंगी पर देसी। वो गर्म पानी पीकर बोर हो गई हूँ। अभी भिजवाता हूँ। ओ सुनिए, एक आध कैंची या चाकू भी भिजवा दीजिए, ये टैक्स काटने पड़ेंगे। जी। और वह व्यक्ति बाहर चला गया। ये बोले, ये होता है सरकारी नौकरी का जलवा। चीफ इंजीनियर की बेटी की शादी है, पूरा अमला लगा हुआ है। यहाँ लाखों में कमा रहे हैं, पर यह शान, यह तामझाम कहाँ। सूटकेस खुलते ही इन्होंने कहा, पहले तुम अपना नहाना धोना कर लो, तब तक मैं थोड़ा लेट जाता हूँ, बड़ा थक गया हूँ। अब मैं तैयार होकर ही बाहर निकलूंगी, चलेगा ना? बिल्कुल चलेगा, ये बोले और जाकर लेट गए। मैं अपना सामान लेकर बाथरूम में घुस गई। बाथरूम तो सर्व सुविधा युक्त था ही, उससे लगा एक छोटा ड्रेसिंग रूम भी था। अपना सामान वहीं रखकर मैं नहाने चली गई। एकांत पाते ही प्रमोद शर्मा नामक वह नाम और चेहरा मानस पटल पर उभर आया। मन कोई बीस बाईस साल पीछे लौट गया। उन दिनों मैं बीए करके घर में बैठ गई थी। छोटे तीनों भाई बहन कॉलेज में थे, सबकी फीस जुटाना मुश्किल था, इसलिए मेरी पढ़ाई रोक दी गई थी। माँ मुझे नौकरी भी नहीं करने दे रही थी। उनका ख्याल था कि नौकरी करने से लड़कियों के चेहरे की रौनक चली जाती है। आजकल माँ का एक ही काम था, हर मिलने जुलने वालों से यह अनुरोध करना कि मेरी अमृता के लिए कोई अच्छा सा लड़का बताइए। इस अच्छे की परिभाषा क्या थी पता नहीं, पर लोग ऐसे ऐसे फटीचर रिश्ते लाते थे कि मेरा खून खौल जाता था और कई बार तो वे लोग भी मुझे नकार कर चले जाते थे। उन दिनों पड़ोस की सुमन दीदी पीहर आई हुई थी। उनका और मेरा अच्छा खासा बहनापा था और इस समय तो मैं खाली बैठी हुई थी। उनका आना बहुत अच्छा लगा। उनका छुटका भी मुझसे बहुत हिल गया था, दिन भर मेरी गोद में चढ़ा रहता। एक दिन माँ ने दीदी से भी कह दिया, तुम्हारे उधर कोई अच्छा लड़का हो तो अमृता के लिए देखो। एक दिन दीदी बोली, चाची मैं इस रविवार को वापस जा रही हूँ, मेरा देवर प्रमोद मुझे लेने आ रहा है। उसने अभी अभी पॉलिटेक्निक से डिप्लोमा किया है, नौकरी ढूंढ रहा है, वह मिल ही जाएगी। पॉलिटेक्निक वाले खाली नहीं बैठेंगे, आप चाहो तो अमृता के लिए देख लेना, वह मेरी देवरानी बनेगी तो मुझे बहुत खुशी होगी।
माँ तो एकदम खुश हो गई। रविवार की सुबह श्रीमान जी पधारे। रात की गाड़ी से वापसी थी तो माँ ने उन लोगों को दोपहर के खाने पर ही बुला लिया। खाने के बाद वे लोग जाने लगे तो मैंने छुटकी को अपने पास रोक लिया। लालच था कि इसी बहाने उन लोगों से फिर मुलाकात होगी। थोड़ी देर खेलकर बच्चा सो गया। मैंने माँ से कहा, इसे पहुंचाकर आती हूँ और चल दी। दोनों घरों का आंगन मिला हुआ था। बीच में एक लकड़ी का गेट था। गेट खोलकर मैं उस ओर गई। पीछे का दरवाज़ा बंद था। सामने वाले दरवाजे से जाने का सोचकर मैं बगीचा क्रॉस कर रही थी कि एक खिड़की से आवाज़ आई, भाभी, आपको किस एंगल से वह लड़की सुंदर लग रही है? समझ में नहीं आता। She is not only ordinary, she is below average. यकीन मानिए भैया जी, बहुत प्यारी लड़की है, पर मिडिल क्लास फैमिली की लड़की है, सजने संवरने का शऊर नहीं है और उतने संसाधन भी नहीं है। वो तो नज़र आ ही रहा है, घर की हालत बहुत ही खस्ता नज़र आ रही थी। उसके पिता क्या करते हैं? हेड क्लर्क हैं कहीं, और तीन तीन लड़कियां हैं, मतलब कुछ मिलने का भी आशा नहीं है। अब बताइए, जिसके पास न रूप है न रुपया, उससे कोई क्यों शादी करेगा? इसके बाद सुनने की मेरी शक्ति नहीं थी। मैं दबे पांव लौट आई। अंकिता से कहा, तू छुटकू को पहुंचा दे, मुझे संकोच हो रहा है। हाय दीदी, शर्मा रही हैं, अंकिता ने चिकोटी काटते हुए कहा। मैं खून का घूंट पीकर रह गई। घर में घुसी तो सौंधी सुगंध ने स्वागत किया। क्या बना रही हो माँ? बेसन सेक रही हूँ, सुमन के लिए थोड़े लड्डू बना दूंगी। अभी तो उन्हें खाना खिला चुकी हो। खाने की बात अलग है। कोई अलग नहीं है, और तुम ये देने नहीं जाओगी। दीदी विदा लेने आए तो दे देना। मैं जानती थी दीदी नहीं आएंगी, उनकी हिम्मत ही नहीं पड़ेगी। दो चार दिन बाद उनकी माँ आई और बेटी के देवर को सैकड़ों गालियां दे गईं। बोली, इन लड़कों के दिमाग में फिल्मी हीरोइनें छाई हुई हैं, इसलिए घरेलू लड़कियां इनकी आंखों में नहीं चढ़ती। अब बताओ, वे हीरोइनें इनके घर का चूल्हा फूकेंगी, झाड़ू बुहारी करेंगी, पर इन नालायकों को कौन समझाए। यह एपिसोड वहीं खत्म हो गया, पर मन पर एक घाव दे गया। इसके कोई महीने भर बाद मौसी और मौसा जी हमारे यहाँ मेहमान बनकर आए। आठ दिन बाद उनके रिश्ते में कोई शादी थी। लड़की हमारे ही शहर की थी तो शादी यहाँ होने वाली थी। वे कुछ दिन पहले आ गए थे ताकि हमारे साथ कुछ समय बिता सकें। उन लोगों के साथ चार पाँच साल का कार्तिक भी था। विभा दीदी दो साल पहले दूसरे प्रसव के दौरान चल बसी थी। वह बच्चा भी जाता रहा था। अब कार्तिक मौसी की जिम्मेदारी थी, क्योंकि उसकी दादी अपने बेटे को संभाल रही थी।
जीजा जी इस आघात के बाद एकदम बैरागी हो गए थे। मौसी कहती, इस लड़के की चिंता के मारे मैं चैन से मर भी नहीं पाऊंगी। वैसे कार्तिक बड़ा प्यारा बच्चा था, बहुत जल्दी सबसे घुल मिल गया था। मुझसे तो वैसे भी बच्चे जल्दी हिल जाते थे। एक दिन की बात है, पापा दफ्तर गए हुए थे, भाई बहन अपने कॉलेज में थे, मौसी मौसा किसी रस्म के लिए शादी वाले घर गए थे। मैंने कार्तिक को अपने पास रोक लिया था, कहा कि वह वहाँ बोर हो जाएगा, आपको भी इंजॉय नहीं करने देगा। घर में कार्तिक के अलावा बस मैं और माँ ही थे। बड़ी मुश्किल से ऐसा एकांत मिला था। मैंने मौके का लाभ उठाते हुए कहा, माँ मेरा एक काम करोगी? क्या? मौसी से कहोगी कि मैं कार्तिक की माँ बनने के लिए तैयार हूँ। माँ एकदम फट पड़ी, पागल हो गई है तू, तेरी ऐसी कौन सी उम्र निकली जा रही है कि दुहाजू से शादी करेगी? दुहाजू हैं तो क्या हो गया, बूढ़े तो नहीं हैं। वैसे भी तुम मेरे लिए कौन से राजकुमार ला रही हो, इनकी कम से कम नौकरी तो ढंग की है। माँ ने कोई जवाब नहीं दिया तो मैंने अल्टीमेटम के तौर पर कहा, तुम नहीं कहोगी तो मैं खुद मौसी से बात करूंगी। माँ का पारा एकदम सातवें आसमान पर चढ़ गया। तू खुद बात करेगी? मरी जा रही है शादी के लिए जैसे। हाँ मैं मरी जा रही हूँ, तुम मुझे पढ़ने नहीं देती, नौकरी नहीं करने देती, कम से कम शादी तो करने दो। मेरा दृढ़ निश्चय देखकर माँ ने एक दिन डरते डरते पापा से बात की। हमारी आशा के विपरीत पापा एकदम राजी हो गए। बोले, बात चलाने में क्या हर्ज है, जाना पहचाना परिवार है, लड़का देखा भला है, विदेशी कंपनी में नौकरी है, और क्या चाहिए। और अमृता को बच्चे से भी कोई ऐतराज नहीं है, और मुझे लगता है इस परिस्थिति में उनकी कोई मांग भी नहीं होगी। फिर एक बेटी सस्ते में निकल जाए तो क्या बुरा है। मौसी से जब कहा गया तो वे तो एकदम निहाल ही हो गईं। माँ को गले से लगाकर बोली, छोटी तुम नहीं जानती तुमने मुझ पर कितना बड़ा उपकार किया है, मेरी सारी चिंता हर ली है, अब मैं सुख से मर सकूंगी। उमी तुम बिल्कुल चिंता मत करना, दामाद मेरा हीरा है हीरा, इसे पलकों पर रखेगा, और तुम खर्च की भी चिंता मत करना, मैं समझ लूंगी कि मैंने एक और बेटी ब्याह दी है। फिर दो महीने के भीतर चटमंगनी और पट ब्याह हो गया। उन लोगों ने कोई अपेक्षा नहीं की थी, इसलिए जो भी दिया गया उसमें वे खुश थे। मेरे साधारण रूप रंग पर भी किसी ने टिप्पणी नहीं की। बेटा शादी के लिए राजी हो गया था। सबके लिए यही संतोष की बात थी। अब तक का मेरा जीवन एक तरह से अभावों में ही बीता था। यहाँ आकर लगा जैसे स्वर्ग में आ गई हूँ। डेढ़ साल बाद कुणाल गोद में आ गया। सुख की एक तस्वीर पूरी हो गई। उठिए श्रीमान, बाथरूम खाली है। Thank you, इन्होंने अलसाए स्वर में कहा और उन्नीदी आंखों से मुझे देखा। फिर वे आंखें क्रमशः बड़ी होती चली गईं। अंत में वे उठ बैठे और बोले, क्या तुम वही हो जो अभी थोड़ी देर पहले भीतर गई थी?
फालतू बात नहीं, जल्दी से उठकर नहा लीजिए, हमें वहाँ जयमाल से पहले पहुँचना है। But you are looking gorgeous यार। Credit goes to Ananya. मतलब ये साड़ी भी उसी की है और ज्वेलरी भी। मैं कोई शादी की तैयारी से थोड़ी ही गई थी। बोली, माँ बाप के पास बेंगलोर जाकर लॉकर से सामान लाने का समय नहीं है, मेरा सेट ले जाइए। घर की शादी है, अच्छे से पहन उठ कर जाइए। So sweet offer. बड़ी समझदार है मेरी बहू रानी। समझदार सास की समझदार बहू रानी। वाह, क्या कहने। मक्खन पॉलिश बहुत हो गया, अब नहाने जाइए। मैंने डपट कर कहा तो वे कपड़े निकालने चले गए। उन्हें बाथरूम में भेजकर ही मैंने दम लिया और फिर कुर्सी पर आकर बैठ गई। पति की वह विस्मय विमुग्ध दृष्टि मुझे आपाद मस्तक रोमांचित कर गई थी। अब भी मैं उस पुलक से भरी हुई थी। उसी समय दरवाजे की घंटी बजी। मैंने उठकर दरवाज़ा खोला। शर्मा जी, मैं प्रमोद शर्मा। वे कुछ देर तक अपलक मुझे देखते रहे। एक घंटे पहले उन्होंने मुझे देखा था। बीस घंटे के उबाऊ सफ़र से थकी हुई, ऊबी हुई। सलवार सूट में एग्जिट से बाहर आई थी और अब मैं लगदग गहनों, कपड़ों में एकदम अलग ही लग रही थी। पति की विस्मय विमुग्ध दृष्टि मुझे पुलकित कर गई थी, पर यह दृष्टि मैं झेल नहीं पाई। आइए, मैंने कहा और कुर्सी की ओर इशारा करके कहा, बैठिए, ये नहाने गए हैं, बस पंद्रह बीस मिनट में चलते हैं। कोई बात नहीं, उन्होंने कहा। थोड़ी देर चुप रहे, फिर बोले, आप लोग क्या यूएसए में ही रहते हैं? नहीं नहीं, हम लोग तो बेंगलोर में रहते हैं, मेरे दोनों बेटे यूएसए में हैं। बड़ा जॉब में है, छोटे ने इसी साल एमबीए में दाखिला लिया है। आपका बेटा जॉब में है? उन्होंने आश्चर्य से पूछा। हाँ, पिछले साल उसकी शादी भी हो गई। दरअसल मैं बहू की डिलीवरी के लिए गई हुई थी। फिर ये भी पोते को देखने आ गए, तभी ये शादी निकल आई। अनुपम यानी कि दूल्हा मेरा भतीजा है, जेठ जी का बेटा। तो टूर कट शॉर्ट करके वापस आना पड़ा। आपके बेटे की भी शादी हो गई है? हाँ, क्यों? मेरे हिसाब से तो आपने शायद मुझे पहचाना नहीं। जी, नाम तो पहचाना सा लगा था, पर हिंदुस्तान में शर्मा वर्मा तो इफरात से होते हैं ना। मेरी भाभी का मायका आपके पड़ोस में था। भाभी मतलब सुमन लता? ओह, तभी आपका चेहरा देखा हुआ सा लग रहा था, पर माफ़ कीजिए, आप में काफ़ी परिवर्तन आ गया है, इसलिए मैं पहचान नहीं पाई। परिवर्तन तो आप में भी बहुत आया है, पर वह गुणात्मक है। मतलब? उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर मैंने ही कहा, आपका हिसाब बिल्कुल ठीक था, बड़ा वाला मेरा नहीं है।
मतलब, सर कहते हुए उनकी आवाज़ कांपी थी। दूसरी शादी? जी, मेरी मौसेरी बहन ही ब्याही थी, पर पर आपने एक्सेप्ट कैसे कर लिया? जाना पहचाना परिवार था, अच्छी नौकरी थी, उम्र भी कोई ज़्यादा नहीं थी। और फिर जब अपने पास न रूप हो न रुपया तो ऐसे समझौते करने ही पड़ते हैं। पर विश्वास कीजिए, सौदा घाटे का नहीं रहा, मैं बहुत खुश हूँ। वह तो नज़र आ ही रहा है। तभी बाथरूम का दरवाज़ा खुला और आवाज़ आई, I am ready. Thank you thank you very much. औरतें बेचारी यूं ही बदनाम हैं कि तैयार होने में देर लगाती हैं। श्रीमान जी, आपने भी पूरा आधा घंटा लगा दिया। अरे हम लोगों को शेव भी तो करना पड़ता है। अच्छा, शर्मा जी आ गए हैं क्या? शर्मा जी, बस पाँच मिनट और लगेगी। जूते पहन लो। No problem. उनका वाक्य अधर में ही टंग गया। शायद वे नो प्रॉब्लम सर कहना चाह रहे थे, पर ऐन वक्त पर उन्होंने सर को खारिज कर दिया। सपाट स्वर में बोले, टेक योर टाइम. स्वर से विनम्रता का पोर्ट एकदम गायब था। हम लोग बाहर लिफ्ट के पास आकर खड़े हुए ही थे कि इन्होंने पूछा, मैडम वह बैग कहाँ है नीला वाला? ओह, वो तो मैं अंदर ही भूल गई। मैं लौटने को हुई तो वे बोले, मैं लेकर आता हूँ, बस कहाँ है वह बता दो। मेरी सूटकेस में ऊपर ही रखा है और सूटकेस खुली हुई है, यही ना? सॉरी कहकर मैंने गर्दन झुका ली। इनके जाने के बाद अपनी झेप मिटाने के लिए मैंने विषयांतर किया। शादी में आपकी मिसेस भी आई होंगी ना, परिचय करवाइएगा। मैं सचमुच उनकी पत्नी को देखना चाह रही थी। क्षण भर को लगा कि उनके चेहरे पर शर्म पुत गई है। घोटी सी आवाज में बोले, स्टाफ की पार्टी तो परसों ऑफिस में हो गई थी, आज तो सिर्फ लड़के वाले और वीआईपी हैं। साफ लग रहा था कि यह बात कहते हुए उन्हें बेहद कष्ट हो रहा था। उसके बाद वे जो चुप हुए तो पूरे रास्ते मुंह नहीं खुला। एयरपोर्ट से आते हुए उनकी रनिंग कमेंट्री लगातार चल रही थी। उस समय मुझे इतनी नींद आ रही थी कि उनका बोलना अखर रहा था। अब उनकी चुप्पी खल रही थी। मैरिज गार्डन का भव्य प्रवेश द्वार काफ़ी दूर से ही नजर आ रहा था। पहुंचने पर शहनाई की मधुर धुन भी सुनाई दी। गंतव्य पर पहुंचने पर देखा, जरी की पोशाक पहने शहनाई वादकों की एक पूरी टीम चौकी पर विराजमान है। पूरा परिसर रोशनी में नहाया हुआ है। गाड़ी रुकते ही ड्राइवर ने फुर्ती से उठकर इनका दरवाज़ा खोला। पिछली बार मेरा दरवाज़ा शर्मा जी ने खोला था, पर इस बार उन्हें जैसे याद ही नहीं रहा। वे उतरकर चल दिए थे। इनके हाथ से बैग लेने को भी उन्होंने पेशकश नहीं की। द्वार में प्रवेश करते ही हम पर फूल बरसाए गए। सुगंधित द्रव्य छिड़का गया। सामने देखा, पूरा मैदान जाजम से पटा हुआ था। एक लाल कालीन का पट्टा दूर तक चला गया था। सामने कुछ लोग फूल मालाएं लिए खड़े थे। इतने सारे लोग, मैंने हकलाते हुए कहा। ये हमारे स्वागत के लिए नहीं है, वे बारात की प्रतीक्षा कर रहे हैं। मैं बुरी तरह झेप गई। अच्छा था आसपास कोई नहीं था, नहीं तो मेरी ग्लानि का अंत नहीं था।
सामने खड़े लोगों में से एक सज्जन आगे आए, पूछा, मिस्टर संजीव? इनके हामी भरते ही उन्होंने हार इनके गले में डाला और अपना परिचय देते हुए गले मिले। वे अनुपम के होने वाले ससुर थे। फिर उन्होंने कोस भर दूर खड़े शर्मा जी को आवाज़ दी, शर्मा, मैडम को भीतर हॉल में ले जाओ। शर्मा जी के चेहरे पर फिर एक बार राख पुत गई थी। महिला मंडल से मेरे परिचय का दौर अभी चल ही रहा था कि बैंड की सुमधुर धुन सुनाई दी। बारात गार्डन में प्रवेश कर रही थी। वातावरण में एकदम उमंग और उल्लास भर गया था। रोशनी के फव्वारे छूटने लगे थे। डीजे की ताल पर युवा पीढ़ी थिरकने लगी थी। हम सब बाहर आकर वह मनोहारी दृश्य देखने लगे। तभी सजीले घोड़े पर सवार अनुपम आता दिखाई दिया। एकदम राजकुमार लग रहा था। दूसरी ओर से वर्दीधारी कहार सुसज्जित पालकी उठाकर लाया। उसमें से सजी सवरी दुल्हन उतरी। दोनों को विशेष रूप से बनाए लता मंडप। दोनों को विशेष रूप से बनाए लता मंडप में ले जाया गया। वहां जयमाल की रस्म संपन्न हुई। उसके बाद बैटरी चालित कार में उन दोनों को स्टेज तक ले जाया गया। उन लोगों के पहुंचते ही स्टेज का पर्दा खुला और लोगों की आंखें चौधियां गईं। अभूतपूर्ण विद्युत सज्जा थी। वैभव और सौंदर्य बोध का अद्भुत संयोजन था। उन दोनों के राजसी कुर्सियों पर विराजमान होते ही फोटो सेशन शुरू हो गया, जो बहुत देर तक चला और फिर डिनर। आजकल मैं हर शादी में देखती हूँ, भारतीय खाद्य संस्कृति का एक सम्मेलन सा नज़र आता है। हर प्रांत के अपने स्टॉल थे। इसके अलावा Italian pasta, Thai curry, Russian salad और चाइनीज के तो अनगिनत व्यंजन थे। पांच तरह की मिठाइयाँ थीं, दो तीन फ्लेवर्स वाले आइसक्रीम थे। मेरा तो सब देखकर ही मन भर गया। थोड़ा सा मुंह जूठा कर मैं एक कुर्सी पर जाकर बैठ गई। थोड़ी देर पहले वाला उल्लास और उत्साह अब बैक फुट पर चला गया था और सफ़र की थकान मुझ पर हावी होने लगी थी। कोशिशों के बावजूद मेरी आंखें झपकने लगी थी। भाई साहब ने मुझे दूर से देखा और इन्हें आवाज़ दी, संजीव, तुम लोग अब होटल जाकर आराम करो। ऐसी जल्दी नहीं है भाई साहब, साथ ही चले चलेंगे। साथ तो वैसे भी जाना नहीं हो पाएगा, किश्तों में ही जाना पड़ेगा। तुम लोग पहले निकल जाओ। फिर वे हम लोगों को लेकर समधी जी के पास गए। इन दोनों को अब आज्ञा दीजिए, पंद्रह बीस घंटे का सफ़र करके आए हैं, जाकर थोड़ा आराम करेंगे। सुबह हम लोग फिर हाजिर होते हैं। श्योर श्योर, समधी जी ने कहा और फ़ोन लगाया। इस समय तक मैदान की सारी बिछायत उठ चुकी थी। गाड़ी ठीक हमारे सामने आकर रुकी। एक तरफ से ड्राइवर आए, दूसरी तरफ से।
अरे अवस्थी तुम, शर्मा कहाँ गया? सर, शर्मा जी का छोटा सा एक्सीडेंट हो गया है, मरहम पट्टी करवाकर उन्हें घर भेज दिया है। कैसा एक्सीडेंट? उनकी स्कूटर स्किड हो गई थी। स्कूटर पर क्या करने गया था? शायद सड़क पर पान वान खाने गए होंगे। अरे होटल के सारे चार्ज उसके पास हैं। उसकी चिंता ना करें सर, वह सब मैंने ले लिया है। ठीक है, इन लोगों को छोड़ाओ, फिर देखते हैं। समधी जी से विदा लेकर हम गाड़ी में बैठ गए। मैरिज गार्डन का शोरगुल पीछे छोड़कर जब हम सड़क पर आए तो इन्होंने पूछा, शर्मा जी को ज़्यादा चोट तो नहीं आई ना? लकीली सर, फ्रैक्चर नहीं हुआ, नहीं तो चांसेस पूरे थे। पहिया एकदम पैरों पर आ गया था, पैर में स्प्रेन हुआ है, खरोंचे भी आई हैं, प्रिकॉशनरी एटीएस लगवा दिया है। शर्मा जी का स्कूटर भी तो एकदम खटारा हो चला है, ड्राइवर ने कहा। हाँ, वो कब से नया लेने की सोच रहे हैं, पर पहले बच्चों की ज़रूरतें देखनी पड़ती हैं। पिछले साल बिटिया ने कॉलेज ज्वाइन किया तो उसके लिए एक्टिवा लेनी पड़ी। इस साल बेटे का इंजीनियरिंग में दाखिला हुआ है, उसके लिए महंगी बाइक खरीदनी पड़ी। उनकी स्कूटर का नंबर पता नहीं कब आएगा। मेरा मन हुआ कि इनसे कहूँ कि मुझे पता है शर्मा जी को चोट कहाँ लगी है, उनके स्वाभिमान पर चोट लगी है, उनका ईगो आहत हुआ है। जिस लड़की को बिलो एवरेज कहकर उन्होंने खारिज कर दिया था, आज उसी की तैनाती में उनकी ड्यूटी लगी है। उनकी मानसिक स्थिति क्या होगी मैं समझ सकती हूँ। सौ सौ बिच्छुओं के दंश झेल रहे होंगे और वे घोर हीन बोध से भी ग्रस्त हो रहे होंगे। इन बीस बाईस वर्षों में वे बुढ़ा गए हैं और मेरा जो भी रंग रूप था वैभव की आभा से दमक उठा है। मैं दावे के साथ कह सकती हूँ यह एक्सीडेंट हुआ नहीं है, किया गया है, ताकि दोबारा मेरा सामना न करना पड़े। सॉरी शर्मा जी। अभी आप सुन रहे थे malti joshi जी की लिखी कहानी हसीं सितम। उम्मीद करती हूँ कहानी आपको पसंद आई होगी। मिलती हूँ किसी और नई कहानी के साथ, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।